नमस्कार मेरे नाम है सुरेंदर सिंग और आप देख रहे हैं SM News आज हमारे साथ वो हैं जो किसी तारीफ और नाम के महताज नहीं है शांती सुरूफ बाओ जी शांती जी आपका हमारे चनल में स्वागत है बहुत बहुत धन्यवाद आपका पाई सुरेंदर आती हैं बाबा स दक्टर बी आर अमबेट करके चड़ों में आते हैं और क्यों नहीं जाते वह अपनी प्रभू की शरण में इसे अपना सभी चीज वापस ले सकें देखें यह व्यवस्था का परिश्ण है व्यवस्था ऐसी बना दी गही है इस देश में कि आम आदमी को बिलकुल दिमाग उनका हैक कर दिया गया है परचार करके परचार करके यह बता दिया है कि वहाँ जाके नाग रगड़ो के तो तुमारी यह मनत पूरी होगी वहाँ इतने वरत रखो के तो तुमारी यह मनत पूरी होगी फ़रा बंदिर में जाकर के यह चड़ाओ के तो यह मनत पूरी होगी और वो बिचारी जनता को इसकाबिल कर दिया कि वो कुछ निर्ने ले नहीं पाती कि ये जो परचार कर रहे हैं इसमें कुछ तथ्थे भी है या नहीं है असलियत तो ये है कि बाबा साहिब डांक टम बेटकर ने वो कमाल कर दिखाया कि वो जमाना लद गया वो अब इनके घर में कितने सादू जा रहे हैं जेल में देख रहे हैं ना अरे तुमारे में इतनी शक्ती है तुमारे इतने सारे देवी देवताओं में इतनी शक्ती है तुमने इतने अभिशाप तुम देते हो वरदान तुम देते हो उसमें अगर शक्ति है तो भाईया तुम जेल में क्यों जाते हो ये बाबा साहिब डांक टम बेट करना होते तो इन साधु संतों को जेल में जाने का प्रावधान कभी न मिलता यही कारण है जो बाबा साहिब डांक टम बेट कर को गाली दी जाती है उ अभी एक चिन में नंजी गए ना जेल में, कल गए है ना जेल में, किसी देवता ने ने बेजा, किसी मंदिर ने ने बेजा, किसी वृत तिवार ने बेजा, उनको किस ने बेजा, समिधान ने बेजा, इसलिए ये लोग हमारे समिधान को, बाबा के समिधान को, दुनिया के पल्याणकारी समधन को जाली देते हैं. इन मंदिरों में कुछ नहीं रखा, मंदिरों में एक वर्ग विशेश की कमाई का इंतजाम है, बगर मेहनत किये, और वो बगर मेहनत किये सबसे उचा, और जो अपनी जान हतेली पर रखर, गटर में उतरके अपनी जान पर खेल जाता है मेहनत करके खाता है तो मैं इसे सिहत मंद रहने के लिए इस सारे सहर की सवाई करके जीता है वो नीचा ये अनर्थ नहीं होना चाहिए अमरीका की वेवस्ता यहां लागू होनी चाहिए कि जिसके काम करने से से पाते हैं कितने नोटों का धेड़ लगा है और विचारा जो अपनी जान पर खेल के दो जून की रोटी कमा के खाता है उसकी जान पर हमेशा संकट रहता है जगा जगा अपमानित होता है मॉबलिंची का भी वोई शिकार और ये मॉबलिंचींग से ज़्यादा खतरना कामड वो कामड का भी शिकार तो आज बाबा साहिब डाक्टाम बेटकर के समिधान में और इन देवी देवताओं से मननत मांगने में क्या अंतर है वो इस साब सपस्ट है मझे आप एक बात बताओ मैं कोई भी मंदिर में चलो मैं चलने को तैयार हूँ और मैं जो मननत मांगूँ भहिया मुझे ये नहीं कि खाली हवा में मननत में गणाए नगत चाहिए या तो मुझे नोकरी का एपाइमेंट तो कहते नहीं यहां जाकर के नोकरी लग जाती है अपाइमेंट लेटर चाहिए जासा नई चाहिए जासे का जमाना जा रहा है विज्ञान का जमाना सवविधाण का जमाना आ रहा है तो आज मैं गिस्वी के भी साथ चलने को तैयार हूँ मगर सवविधान को आज-ाज आज मांके देख लो कोई कितना ही बड़ा संकरा चाहरे हूँ कितना ही बड़ा सादू हो वो जो पांच शील हैं बुद्ध के बताए हुए उनमें से किसी भी शील का उलंगन करके दिखा दे और वो साबित हो जाए सीधा जेल में जाएगा और जब जेल में जाएगा तो कोई उसको देवी देवता बचाएगा नहीं कितने बाबा अंदर गई हुए हैं कितने बाबा अंदर गई हुए हैं मेरे समाज के लोगों बहुजन समाज के लोगों अगर देवी देवता में कुछ जान होती उन में कुछ करामात होती तो उनके नाम का धंदा करने वाले जेल में ना होते इसलिए अपनी शक्ती को पहचानो आप बड़ी एमानदारी से बड़ी महनस से कमाते हैं अपनी कमाई का पैसा फजूल के लोगों पर मत लुटाओ वो पैसा जब इनके पास जाता है पिर वो ही पैसा हमारा अत्याचार हमारा सोशन हमारे साथ हक तलफी करने के काम आता है आप अपना भविष्च समाल के रखें अपनी कमाई का पैसा अपने बच्चों के भविष्चे पर लगाएं और मंदिर में अगर जाएं तो भैया पैसा मत चड़ाना वहां पैसा तो बड़ी गंदी चीज है मुँ में भी आदमी रखता है टोईलेट में भी गिर जाता है लोग दूसको थूक भी लगा के नोटों को गिनते हैं तो वो पैसे मत चड़ाना किसी भी मंदिर में चड़ाना तो क्या चड़ाना फूल चड़ाना इसके लाव और कुछ नहीं तो आज सविधान महान है देवी देवता आशिरवाद अभिशाप ये सब बेकार है ये आज साबित हो चुका है धन्यवाद धन्यवाद साब अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले